दोस्तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ को जीयो को 5G नेटवर्क का आप कैसे आपने मोबाल में बिना सीम के ही चलाएंगे और स्पीड जो मिलने वाली आपको 1 GB पर सेकेंड मिलने वाली है तो दोस्तो जैसा कि आप जानते हैं कि 29 आगस को मुकेस अंबानी जी ने आगर के बता दिया है कि इंडिया में जीयो 5G अब लाउंच होगा दिवाली के मोगे पर यानि अक्तूबर महिन में लाउंच कर दिया जाएगा और ये टोटल लाउंच होगा 4 सीटी में अगर बात कर लें दोस्तों इंडियन गुर्ण में सबसे पहले कह रहे थी कि हम 13 सीटी में आल्रेडी ट्रैल कर चुके हैं और 13 सीटे में ही सबसे पहले लाउंच किया जाएगा लेकिन मुकेस अंबाने जी ने बताया है कि सिर्फ और सिर्फ ये चार सिटी पे लांच किया जाएगा दिली, मुंबई, चेन्ने और कोलकाता है यहाँ पे अक्टूबर महिने में ही लांच कर दिया जाएगा 5G और पूरे इंडिया के अगर बात करें कब लांच हो जाएगा तो उन्होंने बताया है कि दिसंबर 2023 तक पूरे इंडिया में 5G के नेटवर्क हम पिछा देंगे अगर बात कर लें दोस्तों बिना सिम के कैसे आप 5G अपने मुबाइल में चलाएंगे तो इसके लिए दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जियो लेकर के आ रहा है दो ऐसे प्रोड़क्ट तो कि बहुत ही तेजी से बिकने वाले और दोस्तों गेम के दुनिया में बहुत बड़ा भूचाल आने वाला है जियो क्लावड PC और जियो एर फाइबर ये दो ऐसी डिवाइस है जो कि बहुत ही तेजी से बिकने वाला सिम से भी जादा लोग इसको पर्चेस करेंगे अब वाइफाई वगरे के जंजट भी आपको खत्म हो चुकी है एर फाइबर जो दोस्तों जियो का है इसमें आपको कोई अलग से केबल वगरे लगाने की ज़रूत नहीं पड़ेगी यह एक डिवाइस होगी सिर्फ आप उसमें पावर देजिए और अपना लैप्टॉप डेक्टर जो भी कुछ है या मोबाइल उससे करेंट कर लेजिए और वन जीबी पर सेकंड के आपको स्पीड मिलने वाली है जी ओ एर फाइबर थूरू दोस्तों तो यह एक बहुत पीसी के बारे में तो क्लाउड पीसी के थूरू दोस्तों इंडिया में बहुत बड़ा भूचाल आने वाला है अब आपको सिर्फ लेप्टॉप या डेक्स्टॉप से ही बहुत बड़े-बड़े गेम खेल पाएंगे जहां आप गेम खेलने के लिए दो लाग तीन लाग क पीसी खरीते थे अब वह प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो गई है मातर आप आइठी लेप्टॉप या डेक्स्टॉप से ही आप बहुत बड़े-बड़े गेम खेल पाएंगे सिर्फ क्लाउड पीसी का आप सस्क्रिप्शन लीजिए और आप नेटवर्क के थूरू ही आप गेम खेल पाएंगे ऑनलाइन तो दोस्तों इस वज़त से गेम की दुन्या में बहुत बड़ा भूच आलाने वाला है अब सारे जो है कि लाखों के पीसी जो आते थे वह सारे के सारे धरे के धरे रहे जाएंगे तो दोस्तों यह वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर के जरूर बताईगा चैनल को सब्सक्राइब दें साथी साथ बेल आइकन को भी दवाले ना ताकि लेटेस्ट वीडियो की इंफोर्मेशन सबसे पहले आपको मिल चके मिलते हैं दोस्तों एक अगले वीडियो में तब तक के लिए जै हिन जै भारत